मामला शोवपुर शहर के बड़ोदा रोड स्थित पूल दर्वाजे के सामने स्थित नैशनल ग्रीस और ऑइल की दुकान और श्रिनात ऑनलाइन दुकान में अचानक से लगी आग का है जहां आग लगने से 6 लाग रूपे के नुकसान होने के आश्रंग का जिताई ज़ा रह किया जहां रात के बाद सुबह आग पर काबो पाया गया वहीं दुकानदार के माने तो नितिर रेगर का क्याना है कि अभी दो महापूर भी सरकारे लोन की मदद से निची पैसे लगार कर ऑइल ग्रीस का कारोबार शुरू किया था लेकिन अचानक लगी आग में सब कुछ बरबाद कर दिया दुकान में रखे लगभग चार लाग से ज्यादा एक दरजन ओल के ड्रम ओल और ग्रीस के डबे आग लगने से जलकर खाक हुए हैं वहीं आप ये देखना होगा कि आग लगने पर हुए नुकसान का शासन प्रशासन द्वारा गरीब युवाओ को क्या कुछ साहेता मुहिया कराई जाती है शोपूर से संबादाता कोवंदगर्ग की रिपोर्ट हे दुटान काई कीए यह जएक है जोटान वारी मेरी जच आगे ऑनलैन की दुटान है और इन की पीछे ह Bubble की दुटान है और दोनों का सामाना वसक्ति फर नंक्सान होगा एक सामान अपक पूरे बेस बें बलग दिपके Cabinet QueerUR आपका क्या था उसमें आपका क्या क्या था ओनलाइन की दुकान में कंपुर्टर लेप्टोप था तीन प्रिंटर के टीवाइस ठीड़ो और काॉंटर बगएरा थे और और वी डिवाइस भगएरा थी मतलब दो लाग के लगबद का आपका नुक्सान हुआ है आपका बताना यह का आपका चार्ड लाग का नुक्सान हुआ जिसमें ओईल के डिपे ओल के ड्रम बगेरा बहुत सारा आइटम था